बच्चों, आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें कहा गया है कि आपको करेक्ट आंसर देना है, यानी करेक्ट स्टेटमेंट देना है। तो <clears throat> सबसे पहले हम ए वाले का डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है कि nuclear force between two protons is always greater than electromagnetic. देखिए, होता यह है कि जो न्यूक्लियस होता है वो बहुत ही छोटा होता है और उसका मास बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, यानी उसका वेट जो है मास जो है ज़्यादा होता है। उसके अंदर प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं। अब न्यूट्रॉन और प्रोटॉनों के बीच में भी फोर्स काम करता है, पाई मेसॉन वगैरह फोर्स बहुत सारे काम करते हैं, और खुद प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में भी फोर्स काम करता है। तो चूँकि इसकी डिस्टेंस बहुत ही कम होती है, मतलब जैसे Fermi ten power minus twelve metre जो होता है उतना छोटा होता है ये, <clears throat> जिसकी वजह से जो प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में जो फोर्स काम करता है वो स्ट्रांग होता है। उस केस में जब इनकी डिस्टेंस वेरी लेस हो, है ना, बहुत ही कम हो। लेकिन अगर मान लीजिए दूर दूर रखे हैं, कुछ एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर रखे हैं, तो उनके बीच में लगने वाला न्यूक्लियर फोर्स की अगर हम बात करते हैं, वैसे तो न्यूक्लियर फोर्स न्यूक्लियस के ही अंदर लगता है, लेकिन अगर हम मान लें कि न्यूक्लियर फोर्स जो है मतलब दू, थोड़ा दूरी पर अगर लग रहे हैं, तो न्यूक्लियर फोर्स कहता है, क्वेश्चन ए में कहता है nuclear force always greater than gravitational force, sorry electromagnetic force. तो ये चूँकि इसने कंडीशन दी थी कि ऑलवेज, तो ऑलवेज ऐसा नहीं होता है। जब ये न्यूक्लियस के अंदर होंगे तब तो ये स्ट्रांग फोर्स होंगे न्यूक्लियर फोर्स, लेकिन अगर हम न्यूक्लियस के अंदर ना माने इनको, थोड़ा दूर मान लें, तो उस वक्त ये ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि उस वक्त इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा स्ट्रांग होगा, क्योंकि दोनों चार्ज की वजह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा स्ट्रांग होगा। फिर बात कर लेते हैं बी वाले क्वेश्चन में, कहते हैं electromagnetic force between two proton is always greater than. हाँ देखिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स हमेशा जो है ग्रेविटेशनल, तो ग्रेविटेशनल फोर्स का फार्मूला आपने पढ़ा होगा G M one M two by R square, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का फार्मूला होता है K Q one Q two by R square. तो अगर हम इसको थ्योरी में भी हम लोगों ने निकाला होगा तो ये जो है फोर्स ज़्यादा बड़ा होता है इससे, तो ये हमारा ऑप्शन सही है, तो बी वाला ऑप्शन सही है। सी वाले की बात करते हैं, सी वाला कहता है gravitational force between two proton may be greater than nuclear force between them. हाँ, मे भी हो सकता है, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स अगर मान लीजिए आपका न्यूक्लियर फोर्स की बात कर रहा है, तो वही बात है कि अगर न्यूक्लियस के अलावा कहीं पर दूर रखे हैं दो प्रोटॉन्स तो उनके बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा हो सकता है न्यूक्लियर फोर्स से। But not in the condition when protons are exist in the nucleus. तो ये ऑप्शन मे बी, चूँकि इसने मे बी बोला तो ये भी सही हो जाएगा। फिर आता है डी वाला question, electromagnetic force between two proton may be greater than nuclear. हाँ, तो ये भी हो सकता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स हमारी जो है <clears throat> चूँकि चार्जेस की वजह से होते हैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में भी न्यूक्लियर फोर्सेस, तो फिर से वही बात आ गई कि न्यूक्लियर फोर्सेस अगर प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर नहीं है अगर प्रोटॉन, तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बढ़ सकता है। लेकिन हाँ, न्यूक्लियस के अंदर अगर होंगे तो न्यूक्लियर फोर्स सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होगा, ये ध्यान रखेंगे इस बात का। तो चूँकि जैसा क्वेश्चन दिया गया उस हिसाब से हम लोग काम करते हैं। Good bye.